हेलो स्टुदेंग्स स्वागत है आपका आई लव मैथेमेटिक्स की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपका जाना पहचाना डिविजन मैथड बट थोड़ा सा सिंप्लिफाइड वे में इसके लिए आपको एक सिरीज फोलो करनी होगी वो है एक वर्टू और लेस्देन उसके बाद हमें करना है सब्टेक्ट इसके बाद नेक्स्ट डिजिट एन फिर से वही तो एक साइकल फोलो करना है सबसे पहले हमें क्या करना है जो हमारे पास डिवेजर है उसका टेबल लिखनेंगे टेबल लिखने के लिए एक simplified method मैंने आपको वीडियो में बताया था जिसका लिंक आपको उपर information box में मिल जाएगा तो हमने यहां 12 सा टेबल लिखा हमें यह देखना है 12 में 2 डिजिट है तो हम यहां 2 डिजिट से लेकर start करेंगे सबसे पहले equal to या less than टेबल की टेबल में हम उस नमबर को ढूंडेंगे जो इस 18 के या तो equal हो या इस से छोटा हो तो यह नमबर है 12 हम यहां लिखेंगे 12 एं 12 बन सा 12 है तो यहां लिखेंगे 1 इसके बाद है subtract 18 में से 12 को subtract करेंगे हमें यहां मिला 6 इसके बाद step है next number next number हम यहां से लेंगे 0 उसके बाद फिर से वही step 12 की टेबल में से हम ऐसे नमबर को ढूंडेंगे जो या तो 60 के equal हो या उससे छोटा हो तो वह नमबर है खुद 60 हम यहां लिखेंगे 60 और इसका जो नमबर है 1 2 3 4 5 5 हम यहां लिखेंगे इसके बाद step आता है minus 60 में से 60 को हम minus करेंगे हमें मिला remainder 0 next number हमारे पास नहीं है तो यह divide यहीं खत्म होता है हमारा answer है 15 quotient and 0 remainder next example देखते हैं इसके लिए हमें 17 का table लिखना है फिर से हमें यही method यूज करना है यहां टू डिजित नमबर है हम यहां टू डिजित नमबर लेंगे सबसे पहले 17 की table से हम उस नमबर को देखेंगे जो 81 से छोटा हो या उसके बराबर हो वह नमबर है 68 1 2 3 & 4 फोर्थ नमबर पर है यह तो हम यहां लिखेंगे 4 & यहां लिखेंगे 68 नेक्स स्टेप है सब्ट्रेक्ट करने का तो हम यहां करेंगे सब्ट्रेक्ट 81-68 is equal to 13 नेक्स हमारे पर स्टेप है नेक्स्ट डिजित तो हम यहां से नेक्स्ट डिजिप लेंगे 7 इसके बाद हम 17 की table में से उस नमबर को लिखेंगे जो 137 के या तो equal है या उससे छोटा है तो वो नमबर है 136 हम इसका place लिखेंगे 8 & यहां लिखेंगे 136 137 में से 136 को minus करेंगे answer is 1 यह हमारे पास है remainder और यह हमारे पास है quotient students यह trick उनके लिए है जो maths में division में बहुत confused होते हैं तो आपको इसके लिए सबसे पहले यह cycle लिखना होगा इसके बाद हम हमारा division perform करेंगे नेक्स एक्जामपल पर आते हैं इसके लिए हम लिखेंगे 42 का table तो students यह हमने लिखा 42 का table इसके बाद हम हम देखेंगे यहां two digit है और यहां हम लेंगे two digit लेकिन यह two digits इस 42 से smaller है तो हमें एक और digit लेना होगा 152 यहां हमें मिला अब हम 42 की table में से उस नमबर को सर्च करेंगे जो 152 के equal हो या उससे छोटा हो इस 126 हम लिखेंगे 123 थर्ड प्लेस पे 126 आया है 152 में से 126 को minus करेंगे हमें मिलेगा 26 इसकी बाद next step हम यहां से लिखेंगे 9 अब हम सर्च करेंगे table में तो हमें मिलेगा number 252 इसका प्लेस है 6 हम यहां लिखेंगे 6 और 252 यहां लिख देंगे इसी बाद next step subject करने का subject करने पर आएगा 17 नेक्स हमारे पास कोई digit नहीं है तो हमारा division यहीं खत्म होता है हमारा answer है quotient is 36 and remainder is 17 तो students बहुत जरूरी है सबसे पहले हमें टेबल लिखना और उसके बार इस cycle के coding काम करना next हम ट्रिक रेकर आएंगे कि प्राइम नंबर क्या है और बंच से लेके 100 के बीच में प्राइम नंबर को कैसे identify करें तब तक के लिए धन्यवाद प्रेंट्स स्क्रीन पर दिखाए हुए circle को क्लिक करके आप हमारे चैनल को सीधे ही subscribe कर सकते हैं और साथ ही हमारी बाकी playlist एंड वीडियो सक भी जा सकते हैं धन्यवाद प्रेंट्स सकते हैं